जिस सोचना क्या पड़ेगा देखिए अजिसमंगार लिवानिसे चाहिए उसकार के सब कुछा लोगी विए पूरी मूवियात शोचना लुखाए जब रहसे को अबने लाना चाहिए सब रहसे की बारते कर रहा है, एक मिनट खुल लीजे, पूरी मुवी आपको डाउनर के लिए देगी दसी क्रैच सिकंबर कैसे बने, सी क्रैट को जाने सिकंबर के लिए देगे पूरी काइनात उसको आपको देने में लग जाएगी वैसा ही होना शुरू हो जाएगा यही है सीखेट का सिद्धान आगा तो नहीं दिखा पा हूँगा लेकिन मैं चाहूँगा कि आप सभी इस मुवी को डाउनलोड करें और इसको जरूर देखें चलिए जी मैं अपनी मुद्धे पर आ रहा हूँ मैं आपको आज की चर्चा में यह बता चुका हूँ कि स्वाप कॉंट्राक्ट का मतलब क्या हूँ अदला बदली अदला बदली मतलब आपके पास जो अच्छा है और आपकी जिस चीज में महारत हासिल है वो दूसरे व्यक्ति के साथ शेयर करें और जो उसके पास महारत हासिल है वो आपको दे जो आपके पास महारत हासिल है वो आप उसको दे और दोनों की कॉस्ट कि मिनिमाइज कर ले तो थोड़ा खोल के थोड़ा और एक एग्जांपल देके बताओ ठीक है बेटे मैं आपसे एक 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 जांपल लेता हूं बेटे मान के जलते हैं कि एक उनाइट्री स्टेट्स ऑफ अमेरिका की कम्पनी है जिसका काम रुएस्से में है और जो डॉलर्स में डील करती है और बेटे दूसरी कम्पनी है जपान जो तोक्यों में बिस्नस है और बेटे ये येन में डील करते हैं क्योंकि बेटे इंगी करंसी वही है जपान की येन और युएस्से वाले की डॉलर अब बेटे मुझे एक चीज़ बताओ कि अगर युनाइटिट स्टेट्स अफ अमेरिका को डॉलर की बॉरो करने की रिक्वार्मेंट हो माल लेते हैं इनको बॉरो करने की ज़रूरत पड़ गई तो डॉलर अगर अमेरिकन कंपनी बॉरो करेगी तो मान रहें आठ परसेंट पर एनम का सूथ लगएगा इंट्रेस्ट अगर जैपनी को भी डॉलर बॉरो करने की रिक्वार्मेंट पड़ गई इनको भी डॉलर चाहिए तो मैं आप से पूछूँगा आप बताएं इनको जो डॉलर चाहिए जपान की कंपनी को इनको इंट्रेस्ट रेट आठ पर्सेंट से ज्यादा लगना चाहिए यह हां बिल्कुल आप ठीक सोच रहे हैं जैपनीज कंपनी को इंट्रेस्ट रेट लगेगा वह माल लेते हैं दस पर्सेंट लगेगा आठ से जारा ही लगना है एक बच्छा कहता ऐसा क्यों बेटे आप यह बताओ जिस महले में आप रहते हो जिस देश में आप रहते हो उसमे आपके डॉमिनिटिंग पॉजिशन नहीं होती है वहां लोग जानते हैं नहीं आपको वहां पर कॉस्ट कम नहीं होती तो पेटे जब अमेरिकन कंपनी को डॉलर चाहिए जब अमेरिकन कंपनी को डॉलर चाहिए तो आठ परसन का सूथ है और अमेरिकन कंपनी की जगे अग से ज्यादा होगा दस परसंट होगा इसी तरह से मान के चल रहे हैं कि जब जापनीस कंपनी को अगर येन की रिक्वार्मेंट पढ़ लिए येन बौरो कर लिए मैं मान रहा हूं जी छे परसंट का ब्याज हो को कि एगर येस से कमी में नीकों बौरो करना है तो आपके सायरे इस परसंट से कम होना चाहिए जादा होना चाहिए बड़ी सिंपल सी बात है मैं कर दू ऐसमें लिल ये तो मैं आपर गहा करा हूं कि ऐसे मिए और जैपनीज कमपनी के बीच में बादचीद हो जाए और वो बादचीद एक डीलर करा दे, बैंक करा दे, जिसको हम स्वाप डीलर बोलेंगे, तो पेटे इन दोनों की कॉस्ट मिनिमाइज हो सकती है, तो पेटे जो बड़े-बड़े देश हैं, वर्ल्ड बैंक कई बर स्वाप बन जाते ज्यान से देखिए मैं क्या कह रहा हूं मैं कह रहा हूं आपको जो मैं बता रहा हूं वो है इंट्रेस्ट रेट स्वाप्स मैं इस समय आपको इंट्रेस्ट रेट स्वाप्स की बाते करता हूं कि वैसे बैटे कमोडिटी को एक्स्चेंज कर सकते हैं मैंने का human beams को भी exchange कर सकते हैं, currency को भी exchange कर सकते हैं, stock को भी कर सकते हैं, इसी तरह से आप अपनी interest rate obligation को भी exchange कर सकते हैं. interest rate obligation को भी exchange कर सकते हैं, इसका नाम है interest rate swaps, इसमें कुछ नहीं, जो company, जाज़े मैं question करके सम्हाऊंगा, तो जाता समझाएगा, चलिए जी, एक ही question करेंगे, जाता नहीं करेंगे, लेकिन करेंगे ज़रूर, question number 26, आया जी, 26, 26, 26, 26, 26, 26, 26, 26, बेटे, बैने बोलाओ था, question number 26A, बेटे, 26 पढ़ना है, page number 485, बेटे, हमने, जो भी किया अभी तक, वो interest rate swaps के लिए किया, मैंने आपको जैसे last glass, मैंने बताया जाजे आपको पीछली, थोले दिर पहले, कि swap में, हम किसी भी चीज का swap कर सकते है, ठीक है, मैं कोशने का तुरू बता हूँ का कैसे कर रहे, sony limited and tony, question बहुत ही पढ़िया जी, question 26, page 485, sony and tony, have the following interest rates, अंडलन कर दीजे, interest rates, इसका मतलाब, इसमें कुछ interest rate swaps की बाते हो रहे है, sony limited, का interest rate, USA dollar के लिए है, दोस्तों, LIBOR, plus 0.25%, मैं जाता हूँ, पहले 27 पढ़े लें, उसके बाद 26 बिरेंट फोड़ा था, आप कुछ आता समझ आएगा, page 485, page 485, question 27, पहले 27 करेंगे, फिर उसके 5 मिनट के बाद भी, मैं 26 कर रहा हूँ, शुष्मा लिमिटेड, wants to borrow, तो इसमें जादा कंटेंट है, तो जादा समझाएगा, और की कारण नहीं है, शुष्मा लिमिटेड, wants to borrow, US dollars, वो गारे जी, शुष्मा, को, dollars borrow करने चाहिए, dollars बॉरो करने का मन है, at fixed rate, डूसरी कंपनी है, विजे, विजे, wishes to borrow, ये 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 बॉरो करना चाहते है, पेटे, fixed rate में, the amount received by two companies, are roughly the same, और जो दोनों का amount, वो करना चाहते है, amount of borrowing, is the same, the companies have been quoted, the following interest rates, ये जो companies है, इनका interest rates, borrowing का interest rates, mentioned है, कि अगर शुष्मा, yen बॉरो करती है, तो शुष्मा को, yen का, 4% लाइंट रगे रहा, और विजे, अगर yen बॉरो करती है, तो 5.5% लगे रहा, ऐसे ही अगर शुष्मा, डॉलर करती है, और विजे डॉलर करती है, design a swap deal, अंडलेंग करती है, design a swap deal, that will net a bank, acting as intermediary, अंडलेंग जो है, इंटर, मीडिरी का काम कर रही है, दलाल, मैंने बताया था जी, swap dealers जनरली को लोगे, जो दलाल होते है, swap dealers, दलाल, bank, financial institutions, ये फ्रम दलाल बन जाते है, 50 basis points, per annum, ये करा जी, मुझे दलाली देता न, 0.5% दलाली, 0.5% की, ये कहे रहा है, make the swap equally attractive, to the companies, and ensure that, all foreign exchange risk, is assumed by the bank, अनाम जा बटे, question number 27, पढ़ लीजे, मैंने पढ़ लिया है, मैं एक मिन्ट ओर दे रहा हू, आप पढ़े, अराम से करेंगे, 27 करेंगे, फिर 26 करेंगे, आपको समझ आगा इस बात की गरेंटी है, और बहुत दिनों से एक इंट्रेसेट फ्राप्स, पेपर में नहीं आया, तो आने वाल है, तो पेटा, पहले तो मैं नोट वाल लिख रहा हूँ, जो घर के लिए होते, तो जोशाओ, एक आपके रहा हूँ, तो आपके रहा हूँ, अपके रहा हूँ इंटरत्रेट्पयट्पकिन, भाल करेंगे, पर पहल आप कि आप्र श कर तो आप कर दो आप खर रिप्र जाप आप कर दो दोस्ते कि ऊसरा, आप पर दो आप कर दोकि खंद वेजर लुटो लंगने दोफिंगाद्ट थिस्वें प्राद। आज आज स्वाब डिलर मेटें बैंक स्वाब डिलर काम कर रहा है चलिए जी में रांजर शुरू करेंगे स्टेटमेंट शोईंग डिजाइनिंग आजन आज स्वाब अचलिए रख स्वाब डिलर शुरू कर भंच ठोई बद्रस्ट रख स्वाब Step number one, Shushma Limited wants to borrow USD and Vijay Limited wants to borrow JPY, Aram Jemiter. Shushma Limited wants to borrow USD and Vijay Limited wants to borrow JPY. following is the comparative table, showing interest rates, showing interest rates, Aram Jemiter. Step number one, I am writing here, Shushma and then Vijay. अगर Shushma yen borrow करती है, तो 4% का rate लिखाजी, और अगर Shushma dollar borrow करती है, तो 8.6% का rate लिखाजी, और अगर Vijay yen borrow करती है, तो 5.5% का rate लिखाजी, और dollar 9.0% का rate लिखाजी, और डॉलर 9.0% का rate है. आपको अब यह देखना है, कि yen बोरो किया जाए, तो किसको करना चाहिए, किसके यहाँ पर interest rate कम है, अगर yen, Shushma borrow करती है, तो 4% का rate लिखाजी, और अगर yen, Vijay बोरो करती है, तो 5.5% का rate लिखाजी, और अगर यहन वीजे बोरो करती है, तो rates में, difference कितना है, 1.5% का इसमें, और 0.4% का इसमें, चेक कर लिए, यह कब होगा, जब Shushma yen बोरो करेंगी, और यह भी कब होगा, जब Shushma dollar बोरो करेंगी, इसका मतला मैं लिख रहा हूँ और लिख रहा है, और यहाँ बोरो करेंगी, Shushma Lieutenant बोरो करेंगी, Shushma Limited है बोरो करेंगी बोरो करेंगी, Shushma Limited है बोरो करेंगी, Shushma Limited has a dominating position In both cases, Shushma has absolute advantage, एक नया वर्ड लिख दिया जी, Shushma को जन में भी एडवांटेज है, Shushma को दोलर में भी एडवांटेज है, अज्वांटेज और में दोलर में वर्ड लिख दिया को जन में भी एडवांटेज है, एक नूमर्ड लिख वर्ड लिख आउट लिख़ और में और में भी एडवांटेजन है, interest will be 1.5 percent, because saving in interest will be 1.5 percent, मैंने याज कार लगा दिन, यन अगर शुष्मा बारो करती है, तो बेटे, तेड़ परसेंट का फायदा होगा, 1.5 percent will be the profit, और शुष्मा ही अगर dollar बोरो करती है, तो 0.4 का benefit होगा, मतलब शुष्मा ये भी अच्छा बना सकती है, रोटी भी और शुष्मा fruit cream भी अच्छा बना सकती है, लेकिन जादा अच्छी fruit cream बनाती है, तो शुष्मा को क्या करना चाहिए, fruit cream भी बनानी चाहिए, तो और कुछ आगे लिख दिया, step number two, शुष्मा लिटिब, शुष्मा लिटिब, शुड बोरो, ये, at the rate of 4 percent per hour, 4 percent, and give yens to bank, और bank को दे देने चाहिए, क्योंकि वो swap dealer का काम कर रहा है, अब एक बच्चा पूछ रहा है, शुष्मा को तो येन चाहिए ही नहीं थे, हाँ, हाँ, ठंड रखो, मुझे मालूम है, शुष्मा को येन नहीं चाहिए थे, शुष्मा को डॉलर चाहिए थे, तो शु शुष्मा फिर भी yen borrow कर रही है, मुझे पता है, क्योंकि वो yen जो है dealer को दे देगी, ठीक हमें अभी सोच रहे हैं कि उसको क्या चाहिए था, automatically आपको दिखे जाएगा, फिर लिखें जी, in order to make a complete interest rate swap deal, VJ Limited should borrow, VJ Limited should borrow, Dollars, that is USD, at the rate of 9%, हाँ मुझे पता है कि 9% महंगा है, लेकिन बेटे अगर एक वच्चे, एक एक कंपनी को की dominating position ही नहीं है, और वो swap करना चाहती है, तो कुछ तो काम उसको भी करना पड़ेगा, मैं आप एक बात पूछता हूँ, कि suppose करते हैं, आपके घर में दो भावी हैं, भावी नंबर वन, भावी नंबर टू, चले तीन भावी हैं, भावी नंबर तीन, और आप अकेली भेहन हैं, इन तीनों भाईयों की, और इन भावीयों की, suppose करते हैं कि आपको लड़के वाले देखने आ रहे हैं, अब यह जो भावी नंबर वन हैं, यह सबजी भी अच्छा बना लेती हैं, यह सुडिश भी अच्छी बना लेती हैं, यह स्नैक्स भी अच्छे बना लेती हैं, तो क्या लगता है, क्या भावी नंबर वन सुबह से यह सबिके लिए यह रात तक कामी करती रहेगी तैंको अच्छा आधे नहीं मेटें इसमें से देखा जाएगा कि सब से अच्छा क्या बनाना आपता है भावी नुम्बर एक को म् verbally नुम्बर एट यह बहले भावी 2 और भावी 3 को कुछ कम आता चाहिए यह आता ही नहीं है फिर भी भावी 2 और भावी 3 कुछ produce करेंगे कुछ बनाएंगी बेटे तभी तो यह swap deal होगी बेटे swap deal का मतलब क्या है कि उस deal में जो भी parties involved है उस deal में जो भी parties involved है उन सबी को कुछ नपुछ करना आफा नहीं कि एक व्यक्ति ही सारे काम करेगा तो जिरू अकेला को न хочется यहाँ शुश्मा जिए भी बौरो कर सकती है सफ्टे में । शुश्मा डालर भी बौरो कर सकती है सफ्टे में तो वो दोनों बोरो करना तो फिर डील किस बात की अभी ठंड रखी एक सेकिंड में समझ आएगा शुश्मा को वो काम करना चाहिए जो उसको बहुत अच्छा आता है या जिसमें सबसे कहाता फायदा होगा जैसे यह बोरो करेगी तो इंट्रस्टेट कम लगेगा सबसे कम त लिए खाली हम कहें जी वीचे के लिए कॉस्ट जाना है डॉलर की नहीं करेगी तो मैं आपसे यह कह रहा हूँ कि मैं स्टेप नंबर 3 में चल रहा हूँ फॉल्लविंग इस दफ्लो चार्ट अराम से देखे फहले फॉल्लॉविंग इस दफ्लो चार्ट ओफ इंट्रस्ट रेट श्वाप पेटे इसके बाद जाला समझाया है का सुष्मा लिमिट्ट इरे विजे विजे लिमिट्ट इरे स्वाप डीलर जो यहां पर बैंक है स्वाप डीलर यह रहा शुष्मा क्या करेंगी अभी इसको क्या चाहिए मुसकी बात नहीं कर रहे हैं शुष्मा जैन बॉरो कर दिये चार परसंट और डीलर को दे रहे हैं और विजे इसको क्या चाहिए अभी हम टेंशन दिले रहें डॉलर बोरो कर रहा है नो परसंट बे और डीलर को दे रहा है अब यहां बर येन और डॉलर दोनों घूम रहे हैं डीलर इस पोटली में से डॉलर निकालेगा और शुष्मा को दे देगा और शुष्मा से कितना चार्ज करेगा जितना वो अगर अकेले करती तो लगता 8.6 परसंट और यह नहीं निकालेगा और विजे को देदेगा कितना चार्ज करेगा 5.5 परसंट अगर अकेला काम करती चुष्मा या विजे तो इस रेट पर बोरो करती आराम से देख लीजे पहले को स्टेप नमबर थ्री फॉलुविंग इस दफ्लो चार्ट और इंट्रेस्ट रेट स्वाप्स मैं कह रहा हूं मेरे से बढ़िया समझाई नी सकता कोई क्या बात कर दिया अगर आपको समझ नहीं आ रहा तो आप में कमिया भ्यान से सुननी रहे मैं इस कोशन में आदा घंट यहा यहाचु हो ओ यहाचु हा आप अबाधनी सिस्ट्व ब्टो यहाच जया इस स्ट्राक्र्ट वहाच अव्यार्ट अधर बंब इसकोश्यू आपकर्विश्यूं गडिया झाय का आट जी ग्डिया बम नीधर इस कर दिदू किन आट आटेश्युं अश्यु इसत्ट नै swap deal की बजार से क्या net benefit है, income to swap dealer bank, expense to swap dealer bank, less commission, paid to bank, paid to swap dealer, बैटे यहां जो बचेगा, इसका नाम है net benefit, इसको बोलते हैं, net benefit, आप अधाये जी swap dealer की income की इंकम की बचेए, क्या होगी, चित्र को देखे देखान से, क्योंकि चित्र खुदी बता देगा, swap dealer की income वो होगी, जो वो लोगों से चार्ज करेगा, जैसे यह income है, यह भी income, swap dealer जो शुष्मा से चार्ज करेगा, 8.6% और 5.5% जो वीजे से करेगा, और swap dealer जो pay करेगा, expense, swap dealer को देना पड़ेगा, क्योंकि शुष्मा ने, यह बोरो के swap dealer के कहने पर, जैसे उसको चाहिए नहीं थे, तो swap dealer के लिए expense है 4% और विजे के लिए expense है 9%, तो पेटे आराम से देखीजे, income 8.6, प्लस साढ़े पांच, 8.6, प्लस 5.5%, यह तो income है, expense 4% प्लस 9%, अराम से पेटे, और 0.5, बेटे 50 basis point ना मतलब्या होता है, 0.5%, बेटे वो commission है, तो चलिए जी निगाल दे, बेटे 0.6 आ रहा है, आप एक बार चेक कर लें, 0.6%, 8.6, प्लस 5.5, माइनस 4, माइनस 9, 1.1, और 1.1 में से 0.5 less कर देए, तो 0.6%, आपके सामने, नेट बेनिफिट आ रहा है, due to swap deal, due to swap deal, पूचा रहे जंडा हमारा, तो बेटे आराम से देख लीजिए, मैंने step 4 प्रिपेर कर दिया है, स्टेप 3, स्टेप 4, स्टेप 5, अब बेटे यह जो 0.6% का बेनिफिट आया है, यह हमें डिस्टिब्यूट करना है, शुष्मा में और वीजे में, तो मैं यहां लिख रहा हूँ, नेट बेनिफिट, देट वीजे कर देख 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 एगा, विच विल बी शेर्ड जो बाटा जाएगा इन बट्वीन विच विल बी शेर्ड इन बट्वीन शुष्मा एंड विजे विच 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 वि कुछ इस तरह से बाटना है एकुली का मतलब 50-50 परसंट नहीं है यह जो 0.6 परसंट आया है इसको इस तरह से बाटना है कि शुष्मा को भी और विजे को भी लास्ट में बेनेफिट ही हो अब आप एक चीज़ बताइए दोनों कंपनीज में कौनसी ज्यादा शक्तिशाली कंपनी दिखी आपको कौनसी ज्यादा डॉमिनेटिंग दिखी किसका ज्यादा ट्रस्ट दिखा आपको बार्केट में शुष्मा का तो बेटे वो जो 0.6% आया है उसका मेजर हिस्सा किसको जाना चाहिए शुष्मा को मेरी बात आप समझे लिए एकुली का मतलब 50-50 नहीं है इकुली अट्रक्टिव का मतलब है कि जिसकी जितना इन्फॉंच है उस हिसाब से उसको डिस्टिब्यूट करें तो मैं यहां पर क्या लिख रहा हूं देखिए रहा ध्यान से मैं लिख रहा हूं एज शुष्मा is has a dominating position and sushMIN has a dominating position hence hence a higher a higher प्र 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 पर्पर्पोर्सिंट नेत बेन बेन अजुड बेन शुड बेस्ट से लिए शुड़िए अजीए। तू विजे एस कमपेर तू विजे लेटू दह शेरिंग रेशो भी अभी कुछ में ले रहा हूं मैं ले रहा हूं तू इस तू वन आप 3 is to 1, 3 is to 2, 4 is to 3 कुछ भी ले सकते हैं मैं आप से क्या कह रहा हूँ, आप समझ नहीं रहे मैं यह कह रहा हूँ कि शुश्मा की पुजीशन विजे से बहुत स्टॉग है तो जो 0.6% का बेनेफिट बच्चा वो जादा किसको देना, शुश्मा को अब इस तरह से करना कि डेसिमल्स ना है यह 6 है, तो मैं अगर 3 is to 1 लेनू तो डेसिमल्स आजाएंगे, तो मैंने ले लिए आजी 2 is to 1 तो 0.4% शुश्मा को देदेंगे इसका बेनेफिट और 0.2% शुश्मा को देदेंगे, तो बेटे, यह 2 is to 1 पेपर में दिया नहीं होगा, वाह लिखा होगा, एकुली अट्रेक्टिव, आपको समझना है उस बात को, ठीक, तो मैंने क्या लिखा, ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है जी, and 0.2% will be shared with Vijay, अराम को देख लीजे, कोई जल्दवाजी है नहीं पेटे, आदा पोना खंटा होगा, एक ही कोश्चन कर रहा हूँ, क्योंकि आप मेरे से दूर बैढ है, मैं चाहता हूँ, आपको एक-एक बात समझाओं, आपके मन में एक पॉइंट का भी शंदेंगा हो, अभी उसको करने का माल रिपीट का हुआ, तो चलिये जी, अब एक स्टेप और करने हो, ज्यादा समझाए नहीं, स्टेप नम्मर सिक्स्ट, following is the statement showing effective interest cost, अब मैं देख रहा हूँ कि आखरी में उनको कितनी cost देनी पड़ी, effective cost कितनी पड़ी, बेटे शुष्मा, बेटे विजे, आब बदाये, आब बदाये, शुष्मा को कितना पेह करना बड़ा, इंटरेस्ट पेड बाई शुष्मा, शुष्मा को कितने पड़ी करना बड़ा, आठ पॉइंट छे, आठ पॉइंट छे, और इसको पाँच पॉइंट पाँच, लेस बेनेफिट, अब मैंने बेनेफिट इसको यहां से दे दिया, पॉइंट चार और पॉइंट टू, तो इफेक्टिव कोस्ट, 8.2 परसें, और 5.3 परसें, अराम से बेटे, कोई जल्दी है ही नहीं मेरे लाल, अराम से देखले बेटे, आदा गंडा होया बेटे, इसका मतलब, अगर वो स्वाप डील में ना जाते, तो 8.6 परसेंट की कौस देनी पड़ी, स्वाप डील में जाने की वज़ा से 8.2 की देनी पड़ी,